इस third party के अलावा कोई और दिखता ही नहीं है आपके partner को third party के नशे में हैं dear आपके partner इनकी आखों पर तो पट्टी बंधी है कहीं न कहीं मुर्ख हो गए हैं ये third party के पीछे और third party जो है गिराना चाहती है आपके partner को loot तो पहले ही चुकी है तो चलिए देखते हैं कि थर्ड पार्टी से क्या आपके पार्टनर को धोका मिलने की कोई उमीद है चलिए देखते हैं कि थर्ड पार्टी से क्या आपके पार्टनर को किसी तरह का कोई चीटिंग कोई धोका मिल सकता है प्लीज उनिवर्स पताएं प्लीज उनिवर्स गाइट करें कि क्या थर्ड पार्टी की तरफ से कोई ऐसी सिच् प्रेशन क्रियेट हो सकती है क्या ओके दिया तो चलिए देख लेते हैं क्या है दफूल के अनर्जी निकली है यहां पर नेक्स कार्ड है डेथ का कार्ड है यहां से एस ओफ सोड्स है टू ओफ सोड्स है डियार कार्ड सापको सारे दिख रहे होंगे डियार फाइव ओफ पैंटिकल्स सैवन ओफ वांड तो डियार बहुत सारे थोट्स ऐसे हैं आपके पार्टनर की कहीं न कहीं जिसमें यह उल्चे हुए हैं और डियार उल्चा के जिसने रखा है आपके सामने उसकी इमेज दिख रही है कि वो जो थर्ड पार्टी है बहुत ज़्यादा आपके पार्टनर को कहीं न कहीं अपने इंफलेंस में रखी हुई है बहुत ज़्यादा कंट्रोल करके रखा हुआ है और dear option तो आपके partner के life में कहीं न कहीं ये third party दिखा रही है आपके partner को ऐसा दिखा रही है कि इसकी life में कुछ और लोग भी involved है ताकि आपके partner का ध्यान जो है वो ये third party जो है अपनी तरफ खीश सके तो सारे cards आपको दिख रहे हैं sign में आपको बता देती हूँ कि यहाँ पर sign क्या निकला है oh my god bottom के energy से अगर हम देखें तो dear devil आया है bottom के energy से कहीं न कहीं यहाँ पर ये जो रिष्टा है third party के तरफ से आपके partner को धोका मिल सकता है या नहीं तो dear यहाँ पर ऐसा लग रहा है कि devil के energy दिख रही है अभी third party के अंदर और ये third party जो है अभी पूरी तरफ से negativity में पड़ी हुई है ठीके dear तो यहाँ पर sign में आपको बता देती हूँ cancer, scorpio, pisces, taurus, vargo, capricorn हो सकता है gemini, libra, aquarius हो सकता है, aries, leo, sagittarius हो सकता है okay dear तो यह sign यहाँ पर दिख रहे है, prices भी है, ठीके, तो यहाँ पर third party और partner के रिष्टे में आप यूँ समझ लीजिए घूमना, फिरना, सब कुछ चल रहा है, पूरी तरह से अगर दिखा जाए, तो सब कुछ चल रहा है, घूम भी रहे हैं, फिर भी रहे हैं, एक दुसरे के साथ में पर डियर, सब कुछ चलते हुए, इन दोनों के रिष्टे में इशू आ गये हैं, किसी तरह का कोई इशू तो इन दोनों के बीच में दिख रहा है, किसी बात को लेकर यहाँ पर एक ऐसा माहूल दिख रहा है, जहाँ आप से शिर्वात ऐसी दिख रही है, कि यह रिष्टा जो है पूरी तरह से टॉक्सिक हो गया है, तो यहाँ पर थर्ड पार्टी और आपके पार्टनर के रिष्टे में सब कुछ अच्छा चलते हुए, रिष्टे में हैपिनेस दिखते हुए भी, रिष्टा जो है कहीं न कहीं डगमगा गया है, इशू आ गये हैं इन दोनों के और डियर वो चीट दिख रही है कि रिष्टे में समूद नहीं चल रहा है, रिष्टा जो है रहने लगा है आपके पार्टनर और थर्ड पार्टी के बीच में दोनों के बीच में फाइनेस को लेकर इंसेक्यूर्टी फील हो रही है, कहीं न कहीं आप देखिए कि यह रही है स्सक्राँ आपके पार्टनर का फाइन próxima में बहुत ज्यादा ल jijसोला और यह उउर्य क का ध्यान के इस तरफ ज्याधा या da धिए यहाँ पर यह यहिए पर्टनी रिमांड करी आपके पार्टनर से हो सकता है तुन फेर्ट ऐसा भी दिखरा है कि इतनी डिमांड करी गई है जिसके कारण लॉस हुआ है आपके पार्टनर को हो सकता है कि फाइनेंस को ले कर आपके पार्टनर जो है बिलकुल लापरवा हो गए थे इस थर्ड पार्टी पे अपना पैसा उड़ाते चले गए डियर जिस तरह के डिमांड इस थर्ड पार्टी ने करी ये थर्ड पार्टी की तरफ अपना पैसा बहुत ज्यादा खर्च कर रहे थी तो वह चीज़ दिख रहे है कि इस थर्ड पार्टी को आपके पार्टनर ने वह सारी चीज़े दे दी लगजरी लाइफ देने के चकर में या फिर इसके डिमांड यह पूरी करने के चकर में यह जो पार्टनर थे इस धरद पार्टी पर अपना पैसा उड़ा दे चले गए। मतलब इसके जो इसके शौक थे वह पूरा करने के लिए आपके पार्टनर काफी हट तक अपनी जो तीजोरिया थी फानी कर दी तो, तो सब कुछ ऐसा लग रहा है ये पार्टनर को लूट कर खाली कर दिया है इस थर्ड पार्टी ने तभी तो आपके पार्टनर की लाइफ में ये दिन आ गए हैं आपके पार्टनर जो है इन सब मुसीबतों से गुजर रहे हैं उनको भी ऐसा लग रहा है कि उनकी लाइफ में एक समय था जब बहुत सारा finance हुआ करता था बहुत सारा पैसा हुआ करता था बिजनिस बहुत अच्छा चल रहा था जब वो आपके साथ में थे लेकिन जब से वो इस third party की life में attach हुए हैं तब से शायद आपके partner को यह हसास होने लगाए कि उनका bank balance जो है वो कहीं न कहीं खा सम हो गया है और आपके partner जो हैं बहुत सारी यहां पर आप देख पा रहे हैं बहुत सारी problems उनके सामने आ गई है finance से related बहुत सारी दिक्कते उनके सामने आ गई है और उन सब चीजों का यह सामना कर रहे हैं और इनका mode जो है आजकल बिलकुल अच्छा नहीं रहता है काफी चीजे यह partner से ले चुकी है third party यहां पर काफी हद तक दिख रहा है कि third party ने आपके partner से बहुत सारी चीजे जो थी ऐसी वो ले ली है अभी तक बहुत enjoy किया इनके पैसे पर बहुत enjoy करती गई अपनी life का हर एक जो moment था बहुत enjoy में बिताया है third party ने dear वो चीज दिख रही है क काफी हद तक आपके partner ने इस third party के finance को लेकर बहुत help करी है dear और जितना हो सकता था आपके partner ने इस third party को दिया है तो काफी चीजे यह partner से तो ले चुकी है dear और हो सकता है कि इसने कुछ business जो थे वो तक अपने नाम करा लिया कुछ घर थे वो तक अपने नाम करा लिया तो बह आपके partner के पास में जो खुद की property थी, जो खुद की चीजे थी, वो अब third party के नाम उन्होंने transfer कर दी है, या third party को gift कर दिया है, तो वो चीज दिख रही है, partner पूरी तरह से कंगाल हो गए है, पूरी तरह से partner के life में ऐसे situation आ चुकी है, कि ये partner जो है, पूरी तरह से कंगाल हो चुके हैं, इनके पास में बिल्कुल पैसा नहीं है, इस third party confusion में दिख रही है, dear, कि आपके person जो है, उनके पास तो पैसा बिल्कुल खत्म हो गया है, हो सकता है, इस third party को अब ये realize हो रहा है, कि अभी तक कि जो वो life जी रही थी, जिस तरह का वो enjoyment कर रही थी, जिस तरह का भ रहा है, finance related कुछ बहुत ज़्यादा helpless feel कर रहे हैं आपके partner, और dear, यहाँ पर उनको help की बहुत जरुवत है, और यहाँ पर help तो इस third party से एक रती भर की help नहीं मिल रही है, आपके partner को, पूरी तरह से उन्हें ऐसा लग रहा है कि वो सड़क पे आ गये हैं, बहुत ज़्याद सब कुछ third party पर लुटा बैठे हैं, अभी तक यह चीज दिख रही है, कि आपके partner ने जो भी saving करी थी, जो भी इन्होंने कमाया था, वो सब इन्होंने third party पर लुटा दिया है, dear, अपनी savings बहुत पैसा जोड़ा था, आपके partner ने, आपके भविश्य के लिए, आपके कल के ल पर खर्च कर दिये, इस third party ने बहुत कुछ ले लिया है, एकाउंट इनके पूरी तरह से खाली कर दिये गए हैं, कहीं न कहीं, सब कुछ third party पर लुटा चुके हैं, dear, आपके partner उसको दे चुके हैं, कि ले जा भई, तू enjoy कर, तो यहाँ पर आपके partner ने काफी हद तक इस third party क demand पूरी करी है, dear, और यह दिख रहा है कि अब आपके partner जो है confusion में रहने लगें, अब आपके partner को कुछ भी नहीं समझ में आ रहा है, कुछ भी नहीं दिख रहा है, कि करना क्या है, क्या नहीं करना है, सिर्फ life में confusion दिख रहा है, पैसा भी जीवन का एक अहम हिस्ता होता है, और अब आपके partner को समझ आ रहा है, कि जरुष से ज़्यादा पैसा उन्होंने इस third party पे खर्च कर दिया है, और dear, अब क्या हो रहा है, अब यहाँ पर यह चीज दिख रही है, कि यह partner की आँखों पर जो पट्टी बंदी थी, जो वो देख नहीं पा रहे थे, जो वो समझ नहीं पा रहे थे, है ना, confusion में रहते थे, तो अब इनकी आँखों पे से वो पट्टी जो है, कहीं न कहीं हटे गी और इन्हें सच्चाई समझ में आएगी, कि यह third party इनसे काफी कुछ चीजे लूट चुकी है, ले जा चुकी है, dear, अब partner को ऐसा लग रहा है, कि कैसे manage करें हैं, dear, partner से जादा तो third party को फर्क बढ़ रहा है, पता है, आपके partner तो थोड़ा बहुत सोच रहें कि यार, ऐसा business में loss हुआ है, तो चलो मैं ऐसा कर लूँगा, पर मुझे ऐसा लग रहा है कि यह third party जो है ना, कहीं न कहीं, इसने आपके partner के साथ में, जो पैसा आता था, जो चीजे आती थी, वो किसी business में लगा दिया था, और dear, हर मन्त उसको कोई किस्त भरनी रहती होगी, या कुछ बड़ा लोन इसने ले लिया है, तो वहाँ पर ये किस्त देती थी, या कुछ भी ऐसा था, कि जहां पर इसे बहुत बड़ा amount भरना रहता था, कहीं पर, और ये व इसी कंगाली में अगर ये परसन रहते हैं, तो ये third party बहुत बड़न ले रही है, इस बात को सोच कर, कि ये अगली किस्त कहां से देगी, किस तरह से ये पैसो का इंतिजाम कर पाएगी, किस तरह से ये विवस्था कर पाएगी, ताकि इसके life में कोई और problem ना आ जाए, तो मुझे तो कुछ ना कुछ तो action लेना पड़ेगा, मुझे कुछ ना कुछ तो करना पड़ेगा, तो dear यहाँ पर आपके partner के ऐसे हालात देखकर, आपके partner को लुटता पिटता देखकर, ये third party जो है ना कही ना कही इसके mood swing बदल रहे हैं, आप यकीन मानिए कि ये third party जो है न बहुत ज़्यादा परेशानी हो रही है कि भई यहाँ पर तो सब कुछ खत्म हो जाएगा, अगर ये पैसा नहीं रहा तो third party के life ही खत्म हो जाएगी, तो यहाँ पर third party बहुत सारी चीजों को लेकर फर्क पड़ता हुआ दिख रहा है, dear finance इतना डगमगा जाएगा, ये कभ खुद नहीं करना, बिजनिस में help नहीं करना, सिर्फ enjoy करना, अगर इंसान ऐसा करेगा तो एक ना एक दिन उसे loss में तो जाना ही पड़ेगा, अगर आप कहीं पर पैसा खर्च कर रहे हैं, तो दूसरी तरफ से earning का source भी होना चाहिए, वो जरूरी है, लेकिन इस third party को तो मान कि प्लानिंग जो थी ना, कि आपके पार्टनर इसको बहुत पैसा देंगे, आपके पार्टनर जो है से काफी हद तक help करेंगे, और आपके पार्टनर के दम पर इसने बहुत कुछ किया है, बहुत सारी situation ऐसी create करी है, जहां पर इसने भारी भारी लोन ले लिये हैं, बहुत amount थे, वो सब कहीं बिखर से गए हैं, कि आपके पार्टनर क्या-क्या चीजे maintain करेंगे, क्योंकि इनके पास में एक समय था, बहुत कुछ था, लेकिन धीरे-धीरे करकर इनका जो account है, जो balance है, वो कही न कहीं डगमगा गया, बहुत कुछ इनकी life से खाली हो गया है, और ये इस third party ने दिया है, इस third party ने अगर अपने हाथ खेचे होते हो और ये थोड़ी समझदारी दिखाई होती, तो शायद आपके partner को इतना ज्यादा भारी loss अपने business में नई सहन करना पड़ता, तो यहाँ पर यही दिख रहा है कि दिक्कतें आएंगी, अभी third party जो है ना, वो finance को लेकर बड़ा कदम उठाने वाली है, बड़ा कदम उठाने वाली है, और उठाना चाहती है, यह बहुत परिशान हो रही है, dear third party, अब चट पटा रही है, पूरी तरह से आप समझ सकते हैं, जैसे मचली कैसे होती है, बिन पानी के कैसी फड़ फड़ाती है, उसी तरह यह पानी जो है खतम होते चले जा रहा है और कैसे ये थर्ड पार्टी सांस ले पाएगी बगेर इसके तो यहाँ पर इसको बहुत बेचेनी हो रही है बहुत ज्यादा परिशानी होती दिख रही है ये थर्ड पार्टी का ये बहुत परिशान हो रही है ये थर्ड पार्टी सहते सहते परिशान हो जाएगी इसको डर लगने लगेगा डर के साई में जी रही है दियर थर्ड पार्टी क्योंकि इसे डर लगना सौभाविक है क्योंकि फाइनेंस के कारण ये पैसों की जो प्रॉब्लम आ रही है इधर जाओं उधर जाओं कहां से लाओं कैसे अपने लाइफ का इतना बड़ा जो इन्होंने इतनी सारी डिमांड फैला के रखी है इतना सारा करके रखा है उस सब के बारे में सोच ली कि कैसे मैं पैसे इतने दे पाऊंगी कैसे मैं किस तभर पाऊंगी यहां पर तो पार्टनर के पास कुछ है ही नहीं तो मैं प्रेशर कैसे डालूं यहां पर अगर पार्टनर के पास कुछ होता और वो ना दे रहे होते तो वो बात चलती लेकिन यहां पर यह क्लियर दिख रहा है कि आपके partner के पास में कुछ बचाई नहीं है तो ये third party क्या control करेगी क्या पैसे मांगेगी क्या पैसो की demand करेगी तो वो चीज यहां पर दिख रही है कि ये जो third party है ना ही कोई दबाव डाल सकती है ना ही कोई pressure डाल सकती है कि आप मुझे पैसे दो हाँ ये बोल सकती है कि आप मुझे पैसे नहीं दे रहे हो तो मैं आपको छोड़ दूँगी या आपके जिंदगी से चली जाओंगी इस बात का burden ये third party जरूर दे सकती है धमकी दे सकती है एक तरह से मान लीजिए लेकिन ये third party जो है dear ये वहाँ पर बिलकुल भी आपके partner की इसने कदर नहीं करी finance को लेकर बिलकुल भी serious नहीं रही उडाते रही enjoy करती रही वो चीज़े यहाँ पर दिख रही है dear तो third party बहुत ही उलजी है dear अभी इस finance को लेकर बहुत पैसा पैसा इसके इर्द गिर्द घूम रहा है मुझे ऐसा लग रहा है कि ये जो third party है ना बहुत ज़्यादा सहते सहते परिशान हो जाएगी डर के साहे में जीने लगेगी dear देखे इस third party ने market में बहुत ज़्यादा loan उठाया है बहुत ज़्यादा पैसा फसा दिया है या फिर कोई नया business खोला है या फिर नई कोई ऐसी चीच करिये जहाँ पर इसने बहुत जरुत से ज़्यादा पैसा लगा दिया है शायद आपके पार्टनर को बताया नहीं होगा कि इस third party के मज़े आते हुए दिख रहे हैं ये third party जो है टैंशन लेती हुई दिख रही है और third party को tension हो रही है ये third party प्यार को एक तरफ रख कर finance को लेकर protective हो रही है बहुत ज़्यादा सोच रही है और ये दिख रहा है कि ये इतना ज़्यादा सोच रही है कि ही न कहीं फील होती है कि वो इस थर्ड पार्टी रिलेशन में बंदे हुए हैं और थर्ड पार्टी जो है उनके आँखों पर जो पट्टी बंदी है आपके पार्टनर के आँखों पर वो थर्ड पार्टी उसको फायदा उठा रही है और फायदा उठा कर करें उनको गलत रा नशे में इसकदर धूत है कि आपके पार्टनर थर्ड पार्टी के नशे में इसकदर धूत है कि आप आखों पर तो पट्टी बंदी हुई है उन्हें सच्चाई दिखी नहीं रही है मुर्ख बना के रख दिया है इस थर्ड पार्टी ने आपके पार्टनर को कहीं न कहीं इस समझ लेजिए मुझे प्यार तो नहीं दिखरा है पर डियर कहते हैं कि एक ऐसा नशा समझ लेजिए कि इंसान अंधा हो जाता उसको दिखाई नहीं देता है कि क्या कर रहा है क्या नहीं कर रहा है बस चले जा रहा है अपनी धुन में तो वही चीज आपके पार्टनर के अंदर होती दिख रही है इनके आँखों पर तो पट्टी बंधी हुई है डियर मुर्ख हो गए हैं आपके पार्टनर ये थर्ड पार्टी जो है ना आपके पार्टनर को दिखे ये पार्टनर मुर्ख क्यों हो गए है क्योंकि ये देखी नहीं रहे कि थर्ड party जो है कही न गहीं आपके partner को गिरा सकती है आपके partner का जो level है वो गिरा सकती है ये 3rd party बहुत कुछ ऐसा कर सकती है कि business में ये partner जो है नीचे की तरफ आ सकते है तो यहाँ पर ये आपके partner न जो है वो समझ नहीं पा रहे हैं कि ये थर्ड पार्टी गिराना चाहती है लूट तो पहले ही लिया है इस थर्ड पार्टी ने काफी हद तक आपके पार्टनर को लूट लिया है डियर इस थर्ड पार्टी ने और ये भी दिख रहा है कि ये जो थर्ड पार्टी है इसने आ तर्ड पार्टी जो है अभी इस पर पूरा पूरा अपना अधिकार रखी हुई है यहाँ पर कुछ लोगों के लिए यह भी दिख रहा है कि थर्ड पार्टी की ठेंकिंग क्या चल रही है यहाँ पर मुझे ऐसा लग रहा है कि थर्ड पार्टी बहुत कुछ सोच रही है नहीं सोचा कि आपके पार्टनर के साथ में इस थर्ड पार्टी को क्या मिल रहा है लेकिन जैसे ही आपके पार्टनर के बहुत बुरे दिन आ गए जैसे ही आपके पार्टनर के लाइफ में फाइनेंशली बहुत सारी प्रॉब्लम आ गई आपके पार्टनर जो है फस गए हैं लोन में फ़स गए हैं आपके पार्टनर जो है पैसो का बोज उनके उपर आ गया है कर्ज उनके उपर आ गया है है ना बहुत ज़्यादा फ़स गए है struggle चल रहा है उनकी life में तब इस third party को एहसास हो रहा है कि इस relation में उसको मिल क्या रहा है तो यहाँ पर इस third party की thinking देखकर मुझे बहुत हैरानी हो रए है कि ये third party कि इस हद तक सोच रहे है कि आपके पार्टनर से इस third party को मिल क्या रहा है वो ये नहीं सोच रही है कि इस third party ने आपके पार्टनर से क्या क्या ले लिया है आपके पार्टनर के साथ में रहकर इस थर्ड पार्टी ने किन चीजों को पाया है वो ये थर्ड पार्टी नहीं सोच रहे है लेकिन अभी सोच रहे है कि आपके पार्टनर के साथ में अगर वो रह रहे है इस कंगाली हालत में तो आपके partner इस third party को क्या दे सकते हैं क्या उमीद रखे ये third party आपके partner से तो dear काफी हद तक मुझे यही चीज़े यहाँ पर दिख रही है सोच रही है कि इसको मिल क्या रहा है क्या मिलेगा इससे इस partner के साथ मैं attach रहने में क्यों इस partner को मैं चून के रखूं अपनी life में मेरी life में तो बहुत सारे option है इस third party के life में मैं आपको बताओ यहाँ पर option का card निकला है और यह option का card यही बता रहा है कि इनकी life में कुछ ऐसे पल है कुछ ऐसी situation है जहाँ पर यह third party जो है enjoy करती है जहाँ पर यह third party अपना option के साथ में रहती है पर यह third party जो है न कहीं न कहीं इसको मिल क्या रहा है बार बार इसके दिल में जहन में एक ही सवाल बार बार आ रहा है कि आपके partner के साथ में अब इसका future क्या होगा अब आपके partner के साथ में क्या कोई आगे की life हो सकती है तो यहाँ पर बहुत कुछ सोचती हुई सोच में डूबी हुई दिख रही है यह third party इसको मिल क्या रहा है भई बहुत कुछ मुझे भी सोचना पड़ेगा न कि यह third party को मिल क्या रहा है यहाँ ऐसा लग रहा है dear अब वो partner के पैसो को ले कर परिशान हो रही है इस third party के मन में ऐसे feeling आ रही है कि आपके जो partner है ना अब हो सकता है कि उनके पास में business related बहुत ज़्यादा करजा हो गया है business related बहुत ज़्यादा loss वो अपनी life में पा रहे हैं यहाँ पर यह चीज़ दिख रही है कि अब मेरा गुजारा इसके साथ में नहीं हो सकता तो यह third party के clear thinking है कि अब third party सोच रही है अभी present में कि यह सब situation तो चल रही है आपके partner के life में loss से तो गुजर रहे हैं dear काफी लोगों के partner loss से गुजर रहे हैं loss इनको हुआ है हो सकता है कि इन्होंने कोई loan लेके रखा था और इस third party को gift देने के चकर में मकान का gift हो सकता है कार का gift हो सकता है किसी भी तरह का gift हो सकता है पर जिस भी तरह से इन्होंने करजा लिया था वो यह नहीं चुका पाए है इनकी job चली गई है वो चीजे दिख रही है कि अब ये third party सोच रही है कि मेरा गुजारत तो इस partner के साथ में बिलकुल नहीं हो सकता है और मुझे इन हालातों से बाहर निकलना पड़ेगा और dear इसके लिए ये third party जो है बहुत ज़्यादा prayer कर रही है universe divine से कि उसके life में ये जो situation आई है ये पैसे के वो चली जाए ये वो prayer नहीं करें कि आपके partner की जिंदगी में जो दुख भरे दिना हैं जो finance से वो गुजर रहे हैं जिस finance के उनको तकलीफ हो रही है bank वाले परिशान कर रहे हैं loan वाले परिशान कर रहे हैं selfish वाली energy इस third party की जलक रही है dear और ये दिख रहा है कि अपनी मर्जी से चला रही है आपके partner को kबजे में करके रखा है dear इस third party ने control में करके रखा है और controlling energy है इस third party की काफी लोगों के लिए मैं बोलूँगी कि आपके partner को अपनी मर्जी से चलाया जा रहा है अगर ये फैमिली है अगर ये एक्स है गर्फरेंड है जो भी है डियर यहाँ पर मुझे फैमिली का बहुत ज़्यादा एनरजी फील हो रहा है और उसी तरह से मैं बोलूँगी कि यहाँ पर अभी पार्टनर को बहुत ज़दा कपजे में करके रखा है बहुत ज़दा कंट्रोल में करके रखा है और आपके पार्टनर जो हैं वो कहीं न कहीं decision नहीं ले पा रहे हैं और बहुत confuse हैं ये third party जो है ना अपनी मर्जी उन पर थोपती चली चा रह oppress ​ मान लीजिए इस third party को पैसे चाहिए नहीं मुझे तो पैसा चाहिए आप कहीं से भी ला कर दीजिए मुझे वहाँ पर party में जाना है कहीं भी करो कुछ भी करो मुझे ला के दो या फिर मुझे वो कार लेनी है या मुझे घर लेना है तो कुछ भी करके आप मेरी डिमांड को पूरा करो वरना मैं आपसे बात नहीं करूंगी वरना मैं आपसे नाराज हो जाओंगा या नाराज हो जाओंगी तो यहाँ पर आपके पार्टनर जो है उनको परिशान किया जाता है थर्ड पार्टी की तरफ से डियर और थर्ड पार्टी ने पूरी तरफ से आपके पार्टनर को अपने कबजे में करके रखा है controlling energy है अपनी मर्जी उन पर थोपती चली जाती है उनसे जबरदस्ती से काम कराया जाता है आपके person अगर आपकी तरफ आते हैं या आपके बारे में सोचते हैं या आपके साथ में रहते हैं तो भी ये third party जो है अपनी चालाकियों से अपना दिमाज लगा कर आपके partner को मजबूर कर देती है कि वो आपसे बात ना कर पाए और इस third party से बात करें मान लीजे कि आपके partner घर आए हैं ठीक है ये third party जो है बाहर कहीं इनका relation है और जैसे ही आपके partner घर आते हैं तो आपसे बात करते हैं या किसी तरह से तो ये phone पर message करना phone पर chatting करना इस तरह का कुछ कर देती है कि आपके partner जो है phone पर लगे रहते होंगे और आपकी तरफ वो ध्यान नहीं दे पाते हैं आपने क्या खाना बनाया आप किस दर्द में हो क्या तकलीफ में हो आप कर क्या रहे हो बच्चों ने क्या खाया क्या नहीं खाया बस आपने जो बनाया वो खाते जा रहे हैं और phone चलाते जा रहे हैं उस third party की तरफ उनका ध्यान चला जाता है तो यहां जो third party है ना वो किसी न किसी तरह से confused रखने का काम करती है आपके partner का ध्यान आपनना पड़े बचो पनना पड़े फैमिली पनना पड़े इस तरह का करती है और अगर ये third party जो है ना बातों में लगाती है कि मुझे फोन करो मुझसे बाते करो इस तरह का भी दिख रहा है कि कुछ लोगों के लिए यहाँ पर जबरदस्ती आपके पार्टनर जो है फोन पर घंटो बाते करते रहते हैं डियर फोन पर लगे रहते हैं हर तरह से ध्यान रखती है यह थर्ड पार्टी कि बहुत ज़्यादा परिशान कर देती है कि फिर मैं तुमको बार-बार फोन करूंगे आधी रात को फोन करूंगे चाहे तुमारे घरवालों को पता चल जाए किसी को भी पता चल जाए मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता तो यहाँ पर आपके पार्टनर को मजबूर भी कर देती है और यहाँ पर आपके पार्टनर मजबूर हो जाते है और फिर वो उसी थर्ड पार्टी में लगे रहते हैं उस थर्ड पार्टी से बाते करते रहते हैं चाहे लडाई हो रही हो या प्यार के बाते हो रही हो पर फोन पे तो वो लगे ही रहते हैं तो यहाँ पर ये चीज़ दिख रही है कहीं कोई चुक न हो जाए ये थर्ड पार्टी का पूरा पूरा ध्यान रहता है आपके पार्टनर के उपर ये थर्ड पार्टी पूरा पू आप उनसे अपने दिल की बाते शेयर कर सकें, आपका वो हाल जान सकें, आपके फीलिंग्स को वो समझ सकें, मतलब पल भर भी नहीं बैठने दे रहे हैं, तो कैसे आपके पार्टनर जो हैं, वो आपके बारे में सोच पाएंगे, आपके बारे में फील कर पाएंगे, तो ये दिखरें कि थर्ड पार्टी बहुत शातिर है, बहुत चालाग दिमाग है इसका, और ये लोमडी की तरह काम कर रही है, ये थर्ड पार्टी पार्टनर को ऐसा व्यस्त रखती है, कि पार्टनर आपको टाइम ना दे, पार्टनर आपसे बात ना करे, परिवार को ना देखे बेबी है तो बेबी पर ध्यान ना दे बच्चों पर ध्यान ना दे तो इस तरह की एनरजी इस थर्ड पार्टी की रही है ये थर्ड पार्टी पार्टनर की नजरों में आपको बुरा बना देती है कुछ तो ऐसी बाते होती हैं क्या होता है जब आपके पार्टनर जो हैं घर आए हैं बातों में लगे हुए हैं खाना नहीं खा रहे हैं आप से सही से बात नहीं कर दें आपकी किसी बात का जवाब नहीं दे रहें फोन पे लगें तो आपको भी थोड़ा सा गुस्सा आता है और जब आप गुस्ता करते हो तो क्या होता है कि वो पार्टनर बताता है कि हाँ मेरी पार्टनर गुस्ता हो रही है या मेरे पार्टनर जो है मूँ तेड़ा कर रहे है या जो भी प्रॉब्लम आपकी जो भी सिच्वेशन रहती है उस तरह आपके पार्टनर को जो भी आप कर सब्सक्राइब टेडर कर देती है कि आपके पार्टनर से ज्यादा खराइब हो हो थो फ़र आपकंसे और भी चुक्राइब ऊप्ति को और से नफरत ह लेकिन दिखावा जरूर करेगी कि पार्टनर की नजरों में ऐसा लगे कि वाकरी में ये बहुत अच्छी है, इसके अंदर कुछ कॉलिटीज है, ये गुड मदर बन सकती है, तो इस तरह का ये थर्ड पार्टी जो है शो आफ करती है और आपको आपके पार्टनर की नजरों म इसके Object-EE फायदा उठाती है और दियर दिख रहा है कि दिमाग बहुत है इसके पासแตहर्टर बहुत है इतना upstream, एैसा नहीं कि आपके पास में मुड नहीं है लेकिन हम जो होते हैं कि क्या करते हैं, शातिर नजरों में प्यार करते हैं उसके आगए को चाला किया नहीं पिं ना किसी तरह से अपने जहां से मिले ना किसी भी तरह से अगर ये थर्ड पार्टी चालाक ना होती अगर ये थर्ड पार्टी सेलफिश ना होती तो आज आपके पार्टनर जो है जो वो इस सिच्वेशन में आ गए हैं आप देख रहे हैं ये तीनों कार्ट क्या बता रहे हैं जिसना प्रॉब्लम आप देख रहे हैं न कि ये बिल्कुल कंगाल हो चुके हैं, इनका बैंक बैलेंस खतम हो गया है और इनके लाइफ की जो भी तरकी थी वो कहीं न कहीं डगमगा गई है और पुरी तरह से फस गए हैं, चारो तरह से करज़दार का करजा इनके सर के उपर गया है, बैंक का करजा इनके उपर आ गया है, पूरी बुरी तरह से फस चुके हैं, तो कहीं न कहीं इस थर्ड पार्टी के चकर में आपके पार्टनर के आँखों पे जो पत्ती बंदी थी, वो उन्हें दिखाई नहीं दी, हकीकत उन्हें दिखी नहीं कि वो किस गलत रास रास्ता ही दिखा रही थी, वो थर्ड पार्टी बहका रही थी, वो थर्ड पार्टी कहीं न कहीं इस तरह का रास्ता दिखा रही थी, कि आपके पार्टनर को कंट्रोल करके उनसे पैसा ले लेकर आपके पार्टनर के लाइफ में वो थर्ड पार्टी आगे बढ़ने की उनको इस third party ने ये third party जो है ना partner को busy रखने लगी है पूरी तरह से busy रहने लगें दियर फायदा उठाती है अब ये partner का emotions का फायदा उठाती है दिमाग बहुत है इसके अंदर हच से जादा है आपके पास में भी है लेकिन मैंने कहा ना कि हम लोग इतना गलत उपयोग नहीं क और ये selfish nature की है अभी क्या दिख रहा है राज करना पसंद है इस third party को queen बन के रहना पसंद है ये कहीं ने कहीं queen of swords है तो ये third party जो है ना अपना दिमाग इस तरह से लगा रही है कि कैसे कैसे आपके partner की जिंदगी में क्योंकि देखो उसको ने क्या मान लिया इस third party ने कि अभ इसे हो गए फटे पुराने कपड़े पहने हुए है पैसो की इतनी दिक्कत आ गए इतनी किलत आ गई है पैसो की कि इनके life जो है पूरी तरह से बरबाद हो गई है पूरी तरह से और यहाँ पर ये दिख रहा है कि ये third party को लग रहा है जब ये इतने ही जादा बरबाद हो पहले हैं ठीक है क्योंकि इस third party की पसंड जो है वो पैसा है और पैसेवाला इनसान ही इस third party का दिल रक सकते है इस third party को रख सकता है तो यहाँ पर ये दिख रहे है कि third party आपके partner को involve नहीं करना चाहा रही है नहीं उनके साथ में रहना चाहा रही है ऐसा दिख रहा है कि ये अब third party जो है कहीं न कहीं कोई बड़ा step लेना चाहती है ये third party जो है आपके partner के against कुछ planning करती हुई दिख रही है ये third party आपकी कोशिश को नाकाम करती है dear मुझे ऐसा लग रहा है कि आप भी बहुत कोशिश कर रहे हो कैसे कोशिश कर रहे हो आपके partner की जिंदगी में जो struggle वाली life है जो problem चल रही है बहुत सारी ऐसी चीज है जिसमें आप उनकी बहुत help करते हो तो ये आपका partner बहुत अच्छे से जानता है तो यहाँ पर यह जो third party है आपके कोशिशों को कहीं नाकाम करती रहती है और आप इसकी चाल में फ़र्ज गए है कैसे नाकाम करती है और कैसे फ़र्ज गए है आप मैं यहाँ पर clear करती हूँ कि यहाँ पर यह दिख रहा है कि इसके पीछे की सच्चाई आप देखते नहीं कि यह third party क्या चाह रही है यह third party क्या चाह रही थी जब आपके life में आई थी ना तो यह third party ने धीरे धीरे आपके partner को अपनी तरफ control करना चालू करा आपने क्या करा आपने जगडे करने चालू कर दी अपने partner से आप बहस करने लगे कि आप गलत रास्ते पे जा रहे हैं आप जो हैं कहीं न कहीं गलत इसमें तो आपने समझाने की बहुत कोशिश करी आपने उनको सही रास्ता दिखाने की कोशिश करी पर डियर क्या होता है कि प्यार जो होता है वो अंदा होता है तो यहाँ पर आपके partner को इस third party की तरफ जो attraction था, जो भी कुछ था, अब आपके partner की तरफ से एक attraction था, मगर third party की तरफ से तो selfish nature था, third party को तो ऐसा लग रहा था कि यार बहुत कुछ मिल सकता है मुझे इस partner से, तो जूटा प्यार दिखाने में क्या जा रहा है, एक selfish nature दिखाने में क्या जा रहा है मेरा बच्चा मेरा बाबू मेरा प्यारा सब कुछ बोल बोल के अगर मुझे फ्री में कुछ मिल रहा है तो इसमें क्या बुराई है तो यहां पर जो थर्ड पार्टी है ना इस थर्ड पार्टी ने आपकी कोशिशों को नाकाम किया है और जूटे जाल आई भी है तभी आप इससे मात दे पाएंगे मैं आपको फिर से बोल रहे हूं कि अगर आप चाहते हो कि यह जो समझदारी कर रही है यह जो अपने आपको इंटेलिजेंट बता रही है और आपके पार्टनर को दूर खीच रही है और अगर आप चाहते हो तेखो मैंने कहा कि अगर आप चाहते हो कि इस partner को अपनी जिंदगी में लाना है ये third party family भी हो सकती है बड़ी शातिर दिमाग लगा कर आपको आपके partner से दूर कर दिया ब्रेक अप करा दिया हो सकता है कास टिशू हो हो सकता है कि status maintain नहीं हो आपका और इनका लेकिन ये third party बिलकुल नहीं चाहती क या आप इनके घर की भव बने या आपका इनका रिष्टा बने या आपके partner ने आपको छोड़ दिया है तो ये आपको ले आएं ये third party की नियत बिलकुल नहीं है यहाँ पर कि आपके साथ में आपका partner समझोता करे तो dear ये क्या करती है कुछ ना कुछ influence करकर कुछ ना कुछ control करके अपना राजशाथन चला कर ये third party जो है आपके partner को बहताती है और आप dear बहुत जल्दी हार मान जाते हो आपको लगता है कि मैंने तो बहुत कोशिश कर ली है बहुत ज़्यादा कोशिश करी है पर ये partner नहीं आए लेकिन यहाँ पर dear आपको थोड़ी कोशिश और करन मैं बता दे रही हूं वो बताएंगी कि उनके लाइफ में बहुत सारी problem चल रही है बहुत सारी situation ऐसे आ रही है जहां पर वो उलज गए है उनको उमीद होगी ना तो वो आपी की तरफ बोलेंगे और कुछ लोगों के partner तो ऐसा सोचेंगे कि मेरे कर्मो किसा जा है जो मैं आ यहां पर आपके partner आपको लूट के आए थे आपके emotions को लूट के आए थे आपके प्यार को लूट लिया था उन्होंने तो यहां पर यह सारी चीज़े जो की गई है ना यह जो दिल के साथ में खिलवार किया गया था उनको एक आपको इस situation में डाल कर चले गए थे आपके partner आपके life जो है पूरी तरह से option के बीच में छोड़ कर चले गए थे ना आपको option third party option थी आपके partner आपके भी life थी लेकिन आपने कभी कोई गलत decision नहीं लिया लेकिन आपके partner ने गलत decision को choose किया तो यहाँ पर आपके partner को ये भी लग रहा है जो ये सब कुछ भुगत रहे हैं यहाँ पर trap जो हो गए है जो इनको कुछ दिखाई नहीं दे रहा है अब उनको रास्ता नहीं दिख रहा है जो गरीब ही उनकी life में आ गई है जो उनका bank balance खराब हुआ है ये सारी चीजे जो है आप इसको third party को समझ आ रही है और ये third party नहीं आपके partner को समझ में आ रहे है ये third party को तो सहना ही है क्योंकि third party ने जो किया है ना जो उसको पैसा ना मिले ना तो third party डगमगा जाती है लेकिन यहाँ पर तो आपके पार्टनर को समझा रहा है कि उन्होंने जो जो किया था गलत उसका भुकतान उनको करना पड़ रहा है देखिए आपको जरूरत है कि आप अपने पार्टनर को उस थर्ड पार्टी के अंदाज में आओ कैसे आओगे आप उस थर्ड पार्टी की तरह करो जैसा इस थर्ड पार्टी ने कहीं न कहीं आपके ही पार्टनर को इमोशनल तरीके से अपनी लाइफ में लेने की कोशिश करिए आप भी अगर चाहते हो तो आप भी इमोशन्स अपने बढ़ाईएं आप भी रोना नहीं आप क्या करते हों आप हेल्पलेस फील करने आपको क्या करना है इन्होंने चीन लिया आपके पार्टनर को आप कोशिश तो कर सकते हो कम से कम आप कोशिश करो और मैं यह नहीं कहूंगी कि आप जाकर उस पार्टनर के आगे गिर गिराओ या आप बोलो अगर आपको लगता है कि यह पार्टनर आपसे हेल्प मांगता है आपको उस बे में बात करनाँ ऐसा नहीं कि इमोशनल हो कि उससने हेल्प मांगी और आपने उसके हेल्प कर दिए एक दुलाक रुपे दे दिए उसने अपनी लाइफ सेटल करी और जाके थर्ड पार्टी के पास में चल गे तो आप क्यों करती हो अरे यार मेरी पार्टनर गई थी चलो वो मैं accept कर रही है वो माफी मांग रही है मैं उसे accept कर लेता हूँ लेकिन बाद में क्या होता है फिर वहें साथ रहते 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 हैНе फिर वही twins वाली situation आ जाती है फिर problem हो जाती है दूसरों के पीछे तो यहाँ पर डियर अगर आपको लगता है कि इसके साथ में मेरा future है आगे का मेरी planning है तो ही आप decision दीजिए है ना नहीं तो ऐसा नहीं कि भई अब प्यार में अंदे हो गए दुबारा एक बार धोका दे दिया फिर आपको दोका दे दिया जा रहा है फिर आप उसी की बातों में लगे हुए हो तो यह आपको थोड़ा सा समझदारी से यहाँ पर decision लेने होंगे अपने partner के लिए चाहे male हो या female हो मैं दोनों को यही कहूंगी अगर आपको लगता है कि वाकई में यह partner जो है आपके लायक है और आपके partner ने कुछ भी गलत नहीं करा है तो यह आपकी जिंदगी में आ सकते हैं या फिर आप इन्हें accept कर सकते हैं लेकिन अगर आपको लगता है कि यह partner जो है इसने तो मेरे साथ में पूरी life मेरी बरबाद कर दिये, पूरी life, जिंदगी मेरी बरबाद कर दिये, मेरा खुद का जो था, वो सब कुछ ले जा के third party के पास लुटा दिया है, अब मेरे पास में जब अच्छे दिना आए हैं, जब मैं स्टेबल हो चुके हैं, जब मिरे पास पैसा लेना होगा, आपकी सोच है डियर, आप अपने हिसाब से लीजे, ठीक है, आप कुछ कर नहीं सकते, लेकिन अब वक्त है, अपने आपको जगाने का, आपको अपने जजबातों को समझने का, फाइट करें, आवाज उठाएं, ये third party चाहें, mother issue है, family issue है, जो भी है, आपको स पड़ी हुई है, third party जो है भटक रही है, इसलिए आपके partner के इर्द गिर्द मटकती रहती है, वरना उसको कोई आपके partner से उमीद नहीं है, dear, कोई, मैं एक बात बिताओं कि ये third party जो है लालच में, जिस तरह से यहाँ पर option का card है, इस third party को किसी तरह का कोई लालच हो रहा ह है, जहां से इसकी जरूरते हैं, जो वो पूरी हो सके, जहां पर इसको इस तरह का burden ना सहन करना पड़े, इसको इस तरह की juggling ना सहन करनी पड़े, तो यहाँ पर ये चीज दिख रही है, कि ये third party जो है इस juggling से बचने के लिए, इस burden से बचने के लिए, इस trap situation से निकलने के करजदार जो परिशान करें, उसके सही करने के लिए, इसे कोई पैसे वाला चाहिए, कोई तो ऐसा पैसे वाला इसको अपनी life में लाना होगा, तो ये एक option की तरफ बढ़ रहे हैं, देखिए, option के card में आप देख रहे हो, किसी बंदे के पास में खुब सारा पैसा है, खज कि इसे आप पैसे की बहुत जरुवत है, आपके partner के पास में तो कुछ रहा नहीं है, पुरी तरह से खाली हो चुके हैं, तो dear, ये थर्ड पार्टी भटकती दिख रही है, ये अपना mind लगाती हुई दिख रही है, कोई मिल जाए, तो dear, आपके दिल में पूरी, ये समझ ल देगी, आपके partner जो है, अकेले रह जाएगा, क्यों कि यहां पर देखिए, डैथ का कार्ड है, और ये कार्ड यही बता रहा है, कि रिष्टा जो है, ये पैसों के पीछे खत्म होगा, ये जो कंगाली आई है, ये जो थर्ड पार्टी इतनी बुरी तरह से ट्रैप्ट हो ग इतने पैसे वालों के बीच में, इसके पास में पैसा बिलकुल नहीं है, और ये थर्ड पार्टी जो है, पूरी तरह से आप यकीन मानिये, अभी इसका मूड है कि कोई पैसा वाला मेरी लाइफ में आ जाए, किसी तरह से, और ये थर्ड पार्टी उसका फाइदा उठा ले जो इसकी डिमांड को पूरा कर सके, जो इसकी जरुवतों को पूरा कर सके, और जो इसकी जो इच्छा है ना वो पूरी कर सके, तो डियर कहीं न कहीं ये दिख रहा है, कि अब थर्ड पार्टी आपके पार्टनर को आप्शन की तरह ट्रीट कर रही है, क्योंकि आपके पार पार्टनर खुद भाग जाए इस थर्ड पार्टी को छोड़ कर आपके पार्टनर जो है इस थर्ड पार्टी की जिंदगी से निकल जाए आप देख रहें कि बंदा जो है चुपचाप निकल रहा है तो वही चीज करने वाली है इस इस्थिती में ले आएगी कि यह करना पैसे में इंजोई करना और वो सब चीजे इसको आपके पार्टनर नहीं दे पा रहे हैं वो सब चीजे डियर कहीं न कहीं किसी और से इसे मिलने वाली है तो यहां पर यह थर्ड पार्टी जो है पैसो की दीवानी है और आपके पार्टनर से ज्यादा पैसा मिलने वाल ये third party पूरी तरह से mood बना चुकी है, ये third party आपके partner से move on होने की सुकी है और dear अपना कदम उठा चुकी है, ये third party risk लेगी, ये third party full की energy में है देखिए, ये एक तरह से मैं बोलू, बेवकूफ तो है, पर risk लेने को तयार है कि आपके partner से better person इसे मिल जाएगा इसे वहाँ पर पैसा बहुत मिल सकता है, तो यहाँ पर ये third party जो है 100% आपके partner को चीत करने वाली है dear और आपके partner जो है इस third party के जादूई नशी में थे, यूँ समझ लिजे कि इनके उपर एक ऐसा जादूई नशा था इस third party का जो ये partner जो है ना इस situation में आकर भी उनकी आखे नहीं खुल पाई, उनकी जो आखों पे पट्टी बंदी थी ना वो खुल नहीं पाई, वो देख नहीं पाई कि उनकी आखों पे किस तरह की पट्टी बंदी है, तभी तो ये इस situation में आ गए इतने जादा करज़दारों के बीच में भीड़ गए हैं, इतने जादा करज़दार जो हैं आपके partner को परिशान करें, कभी bank वाले, कभी bank balance को लेके, कभी मकान का, कभी किसी चीच का, तो बहुत सारी किस्त में ये उलज़े हुए है, और आपके partner तो बुरी तरह से फस चु तो उन्होंने आपके साथ में किया, वही वो भूगतेगी, तो ये हैं आपके partner और third party के बीच का कुछ जो हाल चल रहा है अभी के लिए, तो I hope आप लोगो को reading अच्छा लगा होगा, अगर अच्छा लगा है तो like कर दीजेगा, और जो लोग first time चैनल पर आरे हैं, प्लीज चैनल को subscribe कर दीजे, support करने के लिए बहुत-बहुत thank you dear, dear मैंने comment section में अपना number कहीं पर नहीं दिया है, मैं personal reading नहीं लेती हूँ, तो कोई भी अगर आपको मेरा logo लगा के message करता है, तो dear आप लोग chatting मत किया किजिए, उन लोग उसे किसी भी तरह से आप संपर्क ना करें, ठी चैनल उसका जिम्मेदार नहीं होगा, okay dear, support करने के लिए बहुत-बहुत thank you.